दोस्तों, आज मैं आपको साइंटिफिकली बताऊंगा कि कच्चा लहसुन खाने से आपको क्या फ़ायदा होता है और कच्चे लहसुन से आपको क्या नुकसान हो सकता है। दोनों चीज़ें बताऊंगा और वही चीज़ें बताऊंगा जो साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता रहा हूँ कि गार्लिक में जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं या गार्लिक खाने से जो बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट एक्टिव होते हैं, वो बॉडी में क्या कर सकते हैं, यानी गार्लिक की एंटीऑक्सीडेंट कैपेसिटी क्या है। एक रिसर्च में लोगों को एज्ड गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने को दिया गया। जो एज्ड गार्लिक होता है, जो पुराना लहसुन होता है, उसे भी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है और मार्केट में एज्ड गार्लिक का एक्सट्रैक्ट मिल जाता है। तो ये जो खोज हुई है, इसमें लोगों को एज्ड गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने को दिया गया और फिर यह देखा गया कि गार्लिक ने इन लोगों में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज को कम कर दिया था। अब मैं आपको बताता हूं कि ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज क्या होते हैं। ये एक प्रकार के अनस्टेबल मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनमें ऑक्सीजन होती है और यह बॉडी के जो दूसरे सेल्स होते हैं उनके अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके साथ बहुत ईजिली रिएक्ट कर सकते हैं। इनके रिएक्शन की वजह से डीएनए को नुकसान हो सकता है, आरएनए को नुकसान हो सकता है, बॉडी के जो प्रोटीन्स हैं उनको नुकसान हो सकता है और इनकी वजह से जो सेल्स हैं उनकी डेथ भी हो सकती है, यानी बॉडी की जो कोशिकाएं हैं उनकी डेथ भी हो सकती है। और एज्ड गार्लिक एक्सट्रैक्ट ने बॉडी में इन रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज को कम कर दिया था। अब मैं आपको एक और चीज समझाता हूं जो इन रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज के साथ जुड़ी हुई है। बॉडी में जब एथेरोस्क्लेरोसिस होता है, एथेरोस्क्लेरोसिस का मतलब होता है कि धमनियों के अंदर प्लाक का जमना, यानी कि ब्लॉकेज का बनना। जब ये ब्लॉकेज बनती है, एथेरोस्क्लेरोसिस इसको कहते हैं। इससे पहले एक और स्टेज शुरू होती है जिसे एंडोथीलियल डिसफंक्शन कहते हैं। इसका मतलब होता है कि आपकी जो आर्टरीज हैं, जो धमनियां हैं खून की, वे अंदर से नैरो हो जाती हैं, अंदर से संकरी हो जाती हैं। यह ब्लॉकेज बनने से पहली स्टेज होती है और ये जो धमनियां अंदर से संकरी होती हैं, नैरो होती हैं, इनका कारण होता है बॉडी में क्रोनिक इन्फ्लामेशन, यानी लंबे समय से सूजन। और बॉडी में इस क्रोनिक इन्फ्लामेशन की पहचान होती है कि बॉडी में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज ज़्यादा होते हैं। अगर बॉडी में इन्फ्लामेशन नहीं होगी तो फिर बॉडी में ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज नहीं होते। तो एज्ड गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने से यह रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज कम होते हैं, जिससे बॉडी में क्रोनिक इन्फ्लामेशन कम होती है। जिसका मतलब यह है कि जो आर्टरीज हैं वह अंदर से नैरो नहीं होंगी, जिसकी वजह से ब्लॉकेज नहीं बनेगी। तो ये गार्लिक की पहली कैपेसिटी है, यह कच्चे लहसुन का पहला सामर्थ्य है कि यह बॉडी में क्या कर सकता है। एक और स्टडी हुई जिसमें ओबेस लोगों को, यानी ऐसे लोग जिनका वजन नॉर्मल से ज़्यादा है, इन लोगों को गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने को दिया गया। इसकी मात्रा क्या थी? 400 मिलीग्राम एक दिन में और तीन महीने के लिए खाने को दिया गया। दोस्तों, मैं आपको जो भी जानकारी दे रहा हूं इसमें आपको दो चीज़ें नोट करनी है, एक तो मात्रा और दूसरा कितने समय के लिए खाया गया, ताकि अगर आपको यह प्रॉब्लम होगी तो आप सेम मात्रा सेम समय के लिए अगर खाएंगे तो आपको भी फायदा होगा। तो मोटे लोगों को 400 मिलीग्राम गार्लिक एक्सट्रैक्ट दिया गया खाने के लिए तीन महीने के लिए, और फिर जो रिजल्ट मिला उसमें पता चला कि इससे उनकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का स्टेटस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया था, जिससे उनको कार्डियोवैस्कुलर रिस्क कम हो गया था, यानी दिल की बीमारी होने का खतरा कम हो गया था।
ऐसा क्यों किया? क्योंकि गार्लिक एक्सट्रैक्ट ने बहुत सारे एंडोथेलियल बायोमार्कर्स को कम कर दिया था। मतलब नसों के अंदर ब्लॉकेज पैदा करने वाले जो बायोमार्कर होते हैं, जो कारण होते हैं, उनको कम कर दिया था। कौन कौन से कारण थे? एक तो था सी रिएक्टिव प्रोटीन। जब बॉडी में इन्फ्लामेशन होती है तो सी रिएक्टिव प्रोटीन बढ़ जाता है। इसने सी रिएक्टिव प्रोटीन को कम कर दिया था। दूसरा, इसने लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल को कम कर दिया था, जिसे एलडीएल बोलते हैं। फिर इसने हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन को बढ़ा दिया था, जिसे एचडीएल कहते हैं। ये गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, ज़्यादा होना चाहिए। इसके बाद इसने ट्राइग्लिसराइड को कम कर दिया था। और इसके अलावा इसने बॉडी में एक और चीज़ की मात्रा को सही किया था, जिसका नाम है प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर इनहिबिटर वन। इसे शॉर्ट में पी ए आई वन भी कहते हैं। तो ये जो पी ए आई वन होता है, यह बॉडी में नॉर्मल ब्लड क्लॉटिंग के लिए जिम्मेदार होता है। अगर इसकी मात्रा बॉडी में कम होगी तो बॉडी में जो क्लॉटिंग है वह कम होगी। इसके कारण आपको ब्लीडिंग हो सकती है, यह भी एक समस्या है। अगर इसकी मात्रा बॉडी में ज़्यादा होगी तो फिर क्लॉटिंग बॉडी में ज़्यादा हो सकती है, इससे ब्लॉकेज बन सकती है। तो ये देखा गया कि जब 400 मिलीग्राम गार्लिक एक्सट्रैक्ट तीन महीने के लिए दिया गया तो इसने इस प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर इनहिबिटर वन की मात्रा को सही कर दिया था, इसको रेगुलेट किया था, इसको मॉड्यूलेट किया था। इसका मतलब यह है कि आपकी बॉडी में उतने ही क्लॉट्स बनेंगे जितने आपको चाहिए, ना कम बनेंगे ना ज़्यादा बनेंगे। तो ये कच्चे लहसुन का एक बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट है। एक और रिसर्च हुई है जिसमें डायबिटीज़ के पेशेंट को कच्चा गार्लिक खाने को दिया गया। डायबिटीज़ के पेशेंट्स को 3.6 ग्राम कच्चा गार्लिक, कच्चा लहसुन 30 दिन के लिए दिया गया। हर रोज 3.6 ग्राम कच्चा लहसुन। इसने बॉडी में कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स की एक्टिविटी को बढ़ाया। ये एंटीऑक्सीडेंट क्या थे और ये क्या काम करते हैं? सबसे पहला एंटीऑक्सीडेंट है सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज। ये एंटीऑक्सीडेंट बॉडी में कैंसर को कम करता है, इन्फ्लामेटरी डिजीजेस को कम करता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस को कम करता है, एजिंग को कम करता है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस को कम करता है, न्यूरो डिजनरेटिव डिजीजेस को कम करता है और डायबिटीज को कम करता है। और कच्चे लहसुन ने बॉडी में इस एंटीऑक्सीडेंट की एक्टिविटी को बढ़ा दिया था। दूसरा एंटीऑक्सीडेंट जिसकी एक्टिविटी को कच्चे लहसुन ने बढ़ाया वो था कैटलेज। कैटलेज क्या करता है कि यह बॉडी में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज की वजह से होने वाले नुकसान को कम करता है, रोकता है। जैसा मैंने आपको पहले बताया था, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज वह अनस्टेबल मॉलिक्यूल्स होते हैं जो जब दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ रिएक्शन करते हैं तो बॉडी के डीएनए को डैमेज करते हैं, आरएनए को डैमेज करते हैं, प्रोटीन्स को डैमेज करते हैं और सेल डेथ का कारण बनते हैं। और जो रॉ गार्लिक है यह इन रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज की वजह से होने वाले नुकसान को रोकता है, होने वाले नुकसान को कम करता है। तो ये गार्लिक का एक बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट है। गार्लिक ने एक और एंटीऑक्सीडेंट को एक्टिव किया था जिसका नाम है ग्लूटाथायोन परऑक्सीडेज। यह एंटीऑक्सीडेंट बॉडी में लिपिड हाइड्रोपरऑक्सीडेज को कम करता है। लिपिड हाइड्रोपरऑक्सीडेज की वजह से एजिंग होती है, हार्ट की बीमारी होती है, डायबिटीज होती है और इन्फ्लामेशन होती है। और गार्लिक ने जिस एंटीऑक्सीडेंट को एक्टिव किया था वह इस लिपिड हाइड्रोपरऑक्सीडेज को कम करता है। अगर कोरोनरी आर्टरी डिजीज वाले पेशेंट्स को 2.4 ग्राम एज्ड गार्लिक खाने को दिया जाए और दो हफ्तों तक लगातार दिया जाए तो इससे उनकी बॉडी में टोटल कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ट्राइग्लिसराइड कम होता है। और अगर 10.8 मिलीग्राम गार्लिक पाउडर एक दिन में खाया जाए और 12 हफ्तों तक खाया जाए तो इससे भी ट्राइग्लिसराइड कम होता है। आप मात्रा नोट करते जाइए, समय नोट करते जाइए। अगर हाई कोलेस्ट्रॉल वाले लोग गार्लिक पाउडर की टैबलेट खाते हैं, जिस टैबलेट में कम से कम एक मिलीग्राम एलिसिन होना चाहिए। एलिसिन जो है, ये गार्लिक के अंदर मौजूद एक एक्टिव कंपाउंड है। तो अगर गार्लिक की एक टैबलेट जिसमें एक मिलीग्राम एलिसिन है, दिन में दो बार खाई जाए तो इससे एलडीएल लेवल कम होता है, जिन लोगों को हाई कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि कैंसर के ऊपर कच्चे लहसुन का क्या इफेक्ट होता है। अगर 200 मिलीग्राम की गार्लिक की टैबलेट या गार्लिक का कैप्सूल दिन में दो बार खाया जाए सात साल और चार महीने के लिए, तो इससे गैस्ट्रिक लेयंस कम होते हैं। गैस्ट्रिक लेयंस का मतलब है, आम भाषा में आप इसे पेट के अल्सर बोल सकते हैं। तो यहाँ दो चीज़ें नोट करने वाली हैं। नंबर एक, मात्रा 200 मिलीग्राम का कैप्सूल दिन में दो बार, और दूसरा समय सात साल चार महीने। ये जो स्टडी चली थी सात साल चार महीने चली थी, तो इतने लंबे समय तक गार्लिक खाने के बाद पेट के जो अल्सर थे वह कम हुए। तो इसका मतलब यह है कि गार्लिक को आप लंबे समय तक भी खा सकते हैं। लंबे समय तक खाने से इसका कोई नुकसान नहीं होता है। गार्लिक के जो नुकसान है वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा, लेकिन यहाँ तक आप ये समझिए कि लंबे समय तक गार्लिक खाने से आपको कोई नुकसान नहीं है, अगर आप इतनी बताई गई मात्रा में खाते हैं। और गार्लिक के कुछ फायदे हैं जो सिर्फ लंबे समय तक खाने से ही आपको मिलेंगे, कम समय में खाने से आपको नहीं मिलेंगे। और इस स्टडी में यह भी देखा गया कि लॉन्ग टर्म अगर आप गार्लिक का कंजम्पशन करते हैं, गार्लिक सप्लीमेंट आप खाते हैं लंबे समय के लिए, तो इससे गैस्ट्रिक कैंसर भी कम होता है, प्री कैंसरस गैस्ट्रिक लेयंस भी कम होते हैं, यानी ऐसे पेट के अल्सर जो प्री कैंसरस हैं, जो अभी कैंसर के रूप में नहीं बदले हैं, वह कम होते हैं। और इससे इस बीमारी में मोर्टेलिटी रेट भी कम होता है, यानी मृत्यु दर भी कम होती है। तो इसका मतलब ये है कि जो कैंसर के पेशेंट्स हैं वह गार्लिक का सेवन कर सकते हैं, इससे लॉन्ग टर्म में उनको बेनिफिट होगा। और जिन लोगों को पेट का अल्सर होता है उनमें विटामिन बी नाइन की कमी होती है। तो ये देखा गया कि जब सवा सात साल तक गार्लिक को खाया गया तो इससे उनकी बॉडी में विटामिन बी नाइन की मात्रा भी इंक्रीज हुई और विटामिन बी नाइन की डेफिशिएंसी कम हुई। तो ये भी इसका एक फ़ायदा है। और रिसर्च से ये भी पता चला है कि गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने से जो क्लोन में एडिनोमास बनते हैं वह भी कम होते हैं। एडिनोमास क्या होते हैं? ये भी नॉन कैंसरस ट्यूमर्स होते हैं, यानी जो ट्यूमर आंत में बनते हैं वह भी कम होते हैं। ऐसा क्यों होता है? रिसर्च से यह पता चला है कि गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाने से जो एनके सेल्स होते हैं उनकी एक्टिविटी बढ़ती है। एनके सेल्स होते हैं नेचुरल किलर सेल्स। ये जो एनके सेल्स होते हैं ये एंटी ट्यूमर होते हैं, यानी ये ट्यूमर को रोकते हैं। और गार्लिक खाने से ये एनके सेल्स बॉडी में बढ़ते हैं, जिससे ट्यूमर कम होता है। और जो लीवर कैंसर के पेशेंट्स होते हैं और पैंक्रियाटिक कैंसर के पेशेंट्स होते हैं, उनमें ये एनके सेल्स कम होने लगते हैं। और रिसर्च में ये देखा गया है कि अगर एज्ड गार्लिक एक्सट्रैक्ट खाया जाए चार कैप्सूल एक दिन में और छः महीने तक खाया जाए तो इससे जो बॉडी में एनके सेल्स कम होते हैं, वह कम नहीं होते। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कैंसर पेशेंट्स के लिए, क्योंकि अगर उनकी बॉडी में नेचुरल किलर सेल्स कम नहीं होंगे तो फिर उनकी बॉडी कैंसर से ज़्यादा अच्छे ढंग से लड़ सकेगी। और एक स्टडी से ये पता चला है कि अगर कच्चा लहसुन खाया जाए 8.4 ग्राम से लेकर 33.4 ग्राम एक हफ़्ते में और सात साल तक खाया जाए तो इससे लंग कैंसर होने का खतरा कम होता है। यानी हफ़्ते में अगर आप साढ़े आठ ग्राम से लेकर साढ़े तैंतीस ग्राम कच्चा लहसुन खा लेते हैं तो इससे लॉन्ग टर्म में सात साल के दौरान लंग कैंसर होने का खतरा कम होगा। और जो लोग कीमोथेरेपी लेते हैं, कीमोथेरेपी कैंसर का इलाज करने की एक थेरेपी होती है। कीमोथेरेपी के बाद अक्सर लोगों में फेब्राइल न्यूरोपैथी नाम की एक बीमारी होती है, यानी एक तरह की न्यूरोपैथी होती है। और ये देखा गया है कि अगर 900 मिलीग्राम गार्लिक एक्सट्रैक्ट एक दिन में खाया जाए और तीन हफ्तों तक खाया जाए तो इससे ये जो फेब्राइल न्यूरोपैथी होती है, इसके होने के चांसेस कम होते हैं, यानी इसकी गंभीरता भी कम होती है और इससे प्रिवेंशन भी होती है, यानी गार्लिक कीमोथेरेपी के पेशेंट में फेब्राइल न्यूरोपैथी होने के चांसेस को कम करता है। तो इसका मतलब ये है कि कीमोथेरेपी वाले पेशेंट भी गार्लिक एक्सट्रैक्ट ले सकते हैं 900 मिलीग्राम पर डे की मात्रा में। इससे उनको फेब्राइल न्यूरोपैथी होने के चांसेस कम होंगे। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि हाई ब्लड प्रेशर के ऊपर कच्चे लहसुन का क्या इफ़ेक्ट होता है। अगर ड्राइड गार्लिक पाउडर खाया जाए 7.2 ग्राम की मात्रा में एक दिन में और चार हफ्तों तक खाया जाए, यानी लगातार एक महीना खाया जाए तो इससे सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर दोनों साढ़े पाँच प्रतिशत कम होते हैं, यानी लगभग दस पॉइंट कम होते हैं। यही रिज़ल्ट आपको कच्चे लहसुन से भी मिलेंगे। अगर आप 10 केजी बॉडी वेट के ऊपर एक ग्राम कच्चा लहसुन खाते हैं, यानी अगर आपका वेट 50 किलो है तो 5 ग्राम, अगर 60 किलो वेट है तो 6 ग्राम 70 किलो वेट है तो 7 ग्राम, हर 10 किलो के ऊपर एक ग्राम। इतना गार्लिक आप दिन में दो बार खाते हैं, यानी अगर आपका वेट 60 किलो है तो 6 ग्राम कच्चा लहसुन दिन में दो बार तो इससे भी आपका ब्लड प्रेशर जो है वह साढ़े पाँच प्रतिशत कम होगा दोनों साइड का, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। और इससे आपका ट्राइग्लिसराइड लेवल भी कम होगा और आपकी बॉडी में एचडीएल कोलेस्ट्रॉल जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है वह बढ़ेगा। ये इफ़ेक्ट आपको चार हफ्तों के बाद मिल जाएगा, एक महीने के बाद आपको ये इफ़ेक्ट मिल जाएगा। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि डायबिटीज़ के ऊपर कच्चे लहसुन का क्या प्रभाव होता है। डायबिटीज़ की बीमारी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से पैदा होती है और ये मैं आपको बता चुका हूँ कि कच्चा लहसुन खाने से बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का स्टेटस इंक्रीज होता है, जिससे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है, इससे डायबिटीज़ की बीमारी कम होती है। और कच्चे लहसुन के अंदर जो कंपाउंड्स होते हैं वह हाइड्रोजन सल्फाइड के डोनर्स के तौर पर काम करते हैं। जो हाइड्रोजन सल्फाइड होता है यह टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने का काम करता है। इस प्रकार कच्चा लहसुन टाइप टू डायबिटीज़ को कंट्रोल करने का काम करता है।
स्टडी से इस बात का पता चला है कि कच्चा लहसुन खाने से फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज कम होती है और H B A one C जो होता है वह कम होता है। H B A one C diabetes वाले लोगों को पता है, तीन महीने की एवरेज होती है ब्लड ग्लूकोज लेवल की बॉडी में। तो कच्चा लहसुन फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेवल्स को और H B A one C को कम करता है। 210 डायबिटीज़ के पेशेंट्स को गार्लिक टैबलेट खाने को दी गई थी 24 हफ्तों के लिए, यानी छः महीनों के लिए। और उसके बाद ये देखा गया कि इन लोगों में फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज कम हुआ था और H B A one C कम हुआ था। इन स्टडीज़ में अलग अलग मात्रा में गार्लिक टैबलेट का इस्तेमाल किया गया था। 300 सौ एम जी, छह सौ एम जी, नौ सौ एम जी, बारह सौ एम जी और पंद्रह सौ एम जी। इन डोजेज का इस्तेमाल हुआ था और 24 हफ्तों के लिए दी गई थी और इन सभी डोजेज में लोगों को बेनिफिट हुआ था। तो आप इनमें से कोई भी डोज चूज कर सकते हैं। पहले कम से शुरुआत कर सकते हैं, अगर रिजल्ट कम मिले तो बढ़ा भी सकते हैं। यानी 300 मिलीग्राम से लेकर 500 मिलीग्राम की गार्लिक टैबलेट आप 24 हफ्तों तक खा सकते हैं और इससे आपका फास्टिंग ग्लूकोज लेवल कम होगा और H B A one C कम होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि बोन डिजीज़ के ऊपर कच्चे गार्लिक का क्या असर होता है, यानी हड्डियों की बीमारी के ऊपर कच्चा गार्लिक क्या असर करता है। 500 मिलीग्राम की गार्लिक टैबलेट दिन में दो बार 12 हफ्तों के लिए खिलाई गई। किनको? ऐसी महिलाओं को जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस था और जिनका वजन नॉर्मल से ज़्यादा था। ऐसी 80 महिलाओं को 500 मिलीग्राम की गार्लिक टैबलेट दिन में दो बार 12 हफ्तों के लिए दी गई। और फिर पता चला कि इन महिलाओं में एक तो पेन कम हो गई थी, जो उनको जोड़ों में घुटनों में पेन होती थी वह कम हो गई थी, और एक इसने बॉडी में एडिपोसाइटोकिन नाम के पदार्थ को कम कर दिया था। ये जो एडिपोसाइटोकिन होता है ये बॉडी में इन्फ्लामेशन पैदा करता है। इसके बाद एक और रिसर्च हुई जिसमें 76 ओवरवेट महिलाओं को 1000 मिलीग्राम गार्लिक की टैबलेट 12 हफ्तों के लिए दी गई और इनमें भी देखा गया कि ऑस्टियोआर्थराइटिस के जो सिम्टम्स होते हैं, पेन होती है, स्वेलिंग होती है, वह कम होती है। आप मात्रा नोट करते जाइए और समय नोट करते जाइए, फिर आपको पता चलेगा अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो आपको कितनी मात्रा में खाना है और कितने समय के लिए खाना है। 42 महिलाओं को दो गार्लिक की टैबलेट्स दी गई। ये जो दो गार्लिक की टैबलेट्स थी ये दो ग्राम फ्रेश रॉ गार्लिक के बराबर थी। यानी अगर आप गार्लिक की टैबलेट नहीं खाना चाहते तो आप दो ग्राम कच्चा लहसुन भी खा सकते हैं। तो जब दो गार्लिक की टैबलेट्स एक दिन में खाने को दी गई और एक साल तक दी गई, यानी आपको दो ग्राम कच्चा लहसुन लगातार एक साल तक खाना है, एक दिन में दो ग्राम। इससे क्या हुआ कि बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का लेवल कम हुआ और बॉडी में AOPP का लेवल कम हुआ। AOPP जो होते हैं ये बॉडी में इन्फ्लामेशन को पैदा करते हैं। एक और रिसर्च में 44 ऑस्टियोआर्थराइटिस वाली वुमेन्स को दो गार्लिक टैबलेट्स एक दिन में खाने को दी गई आठ महीने के लिए और ये देखा गया कि उनकी बॉडी में इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट पैदा हुआ। इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स वह सब्सटेंस होते हैं जो बॉडी में इम्यून सिस्टम को स्टिमुलेट करते हैं, जिससे जो इम्यून सिस्टम है वह कैंसर, इन्फेक्शन और दूसरी बीमारियों से लड़ पाता है। तो इसका मतलब यह है कि अगर आप दो ग्राम कच्चा लहसुन खाएंगे आठ महीनों के लिए तो आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वह काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा और वह बीमारियों से लड़ पाएगा। और लहसुन ने बॉडी में टीएनएफ अल्फा लेवल को कम कर दिया था। ये जो टीएनएफ अल्फा होते हैं ये बॉडी में इन्फ्लामेटरी और ऑटोइम्यून बीमारियों को पैदा करते हैं।
ऑस्टियोआर्थराइटिस भी एक इन्फ्लामेटरी बीमारी है। इसके अलावा और जितनी भी इन्फ्लामेटरी और ऑटोइम्यून डिजीजेज हैं, उनको गार्लिक कम करता है। तो अब गार्लिक की सेफ्टी की बात कर लेते हैं। अगर आपकी कोई सर्जरी होने वाली है, कोई ऑपरेशन होने वाला है, तो 10 दिन पहले आपको कच्चे लहसुन का सेवन पूरी तरह से बंद कर देना है, क्योंकि कच्चा लहसुन खाने से आपका ब्लीडिंग टाइम इंक्रीज हो सकता है, जिससे आपको सर्जरी में दिक्कत आ सकती है। ये मैं अभी आपको साइड इफेक्ट्स बता रहा हूँ कच्चे लहसुन के। अस्थमा के पेशेंट को कच्चे लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे उनको साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। कच्चा लहसुन लंग कैंसर से रोकता है, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, लेकिन अस्थमा के लोगों को कच्चा लहसुन नहीं खाना। जो प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में जो महिलाएं हैं, उनको कच्चे गार्लिक का या गार्लिक एक्सट्रैक्ट का सेवन नहीं करना। अगर आपको कोई ब्लीडिंग डिसऑर्डर है तो आपको कच्चे लहसुन का सेवन नहीं करना, क्योंकि इससे आपको ब्लीडिंग का खतरा बढ़ सकता है। कच्चा लहसुन आपको कुछ स्टोमक और डाइजेशन प्रॉब्लम्स दे सकता है। कच्चा लहसुन गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट को इरिटेट कर सकता है। तो अगर आपको कोई स्टोमक और डाइजेशन प्रॉब्लम है तो खाली पेट कच्चे लहसुन का सेवन ना करें, या अगर आप करना चाहते हैं तो फिर देख लें कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप इसे डिसकंटिन्यू कर दें। अगर आपको लो ब्लड प्रेशर है, आपका बीपी कम होता है, तो आपको कच्चे लहसुन का सेवन नहीं करना, क्योंकि कच्चा लहसुन ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है। अगर पहले से ही आपका बीपी लो रहता है तो आपको दिक्कत आ सकती है। तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स हैं जो कच्चे लहसुन से हो सकते हैं। इनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी सभी तरह के लोग कच्चे लहसुन का सेवन कर सकते हैं और इससे फ़ायदे ले सकते हैं। जो भी मैंने आपको फ़ायदे बताए हैं ये साइंटिफिकली प्रूवन हैं, इनके ऊपर आप विश्वास कर सकते हैं। आप खोज करना चाहें तो खुद भी इनके बारे में खोज कर सकते हैं। Thank you so much.